आज आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन रेमेडी लेकर आई हूँ जिससे कि आप अपने बालों को ना काला बना सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही आसानी से इस रेमेडी को आपको यूज़ करना है, ट्राई करना है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है क्योंकि नेचुरल जो चीज़ें होती है कोई साइड इफेक्ट नहीं करती हैं, क्योंकि वो हम पहले से ही बचपन से ही बहुत सारी चीज़ें ऐसे इम्प्लीमेंट करते हैं अपने बालों में। अगर आप लोगों की को कोई साइड इफेक्ट होने वाली कोई भी अगर इंग्रेडिएंट लगती है, जैसे कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें सूट नहीं करती हैं, तो आप स्किप कर सकते हो और वहाँ पे आप पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिए। पैच टेस्ट करना मस्ट है, मैं हमेशा आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। और चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं और देखते हैं इसे सफ़ेद बालों पे भी लगाइए या फिर आपके बाल काले हैं। मेरे बाल देखिए काले ही हैं और मैंने नेचुरल तरीके से अपने बालों को काला बनाए रखा है। बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए थे, जैसे आप लोगों को मैंने बताया था, हर बार बताती हूँ कि बाल जैसे ही मेरे सफ़ेद होना शुरू हो गए तो मैंने नेचुरल चीज़ें यूज़ की है जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ, इम्प्लीमेंट करती हूँ, अच्छा रिजल्ट मिल रहा है मुझे। वैसे आप भी कर सकते हैं। तो पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो ज़रूर करिएगा सब्सक्राइब, लाइक और share friends. So let's get started. लोगों के साथ में एक ऐसी ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके सफ़ेद बालों को बहुत ही अच्छी तरह से काला बनाए रखेगा। ये है तेज पत्ता। दोस्तों आप लोगों को पता है ये तेज पत्ता बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं क्योंकि इसके अंदर एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जो कि आपके स्कैल्प के बैक्टीरिया को रिमूव करते हैं और स्टिमुलेट करता है आपके हेयर ग्रोथ को, इम्प्रूव करता है हेयर क्वालिटी को। ये किस तरह से हम आज बनाएंगे हेयर डाई तेज पत्ता से, वो मैं आप लोगों के साथ में आज शेयर करने वाली हूँ। सो दोस्तों हमें यहाँ पे थोड़ा सा लोहे की कढ़ाई लेनी है, इसे हल्के से आपको रोस्ट करना है। देखिए मैं अपने हाथों से इसे थोड़ा सा इस तरह से चला रही हूँ, थोड़ा सा इसमें जो नमी होती है उसकी मॉइस्चर निकल जाए, उसके बाद गैस के फ्लेम को बंद करना है। इसे अच्छी तरह से अब हम ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह से आपको मिक्सर ग्राइंडर लेना है और इसे ग्राइंड करना है। तो देखिए इस तरह से आपको ग्राइंड कर लेना है। लोहे की कढ़ाई में इसे डाल दीजिए। ये हल्के से थोड़े थोड़े लीव्स इस तरह से आपको दिखेंगे, बट हमें इसे रोस्ट करना है। रोस्ट उतना करना है जितना कि इसका कलर चेंज हो जाए। ये हमारे बालों की मेलेनिन प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का इतना अच्छा काम करती है। और अगर आप अपने दाढ़ी पे भी लगाना चाहते हैं, मेन एंड वीमेन इसे दोनों यूज कर सकते हैं। अगर आपके मेन अगर इसे अपने बियर्ड पे भी लगाना चाहते हैं तो लगाइए, बहुत ही अच्छा सा ये आपको रिजल्ट भी देने वाले हैं। इसे अच्छी तरह से हमें सबसे पहले रोस्ट कर लेना है और बर्न करना है। बर्न इन the sense थोड़ा सा इसका कलर हमें चेंज करना है। ये जितना अच्छा हमारे खाने में होता है, हमारे खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए, उतना ही अच्छा ये काम करने वाला है आपके बालों के लिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद है, प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर की अगर आपको प्रॉब्लम शुरू हो गई है, तो इन सारी घरेलू चीज़ों का यूज़ इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। इससे आपके बाल काफ़ी अच्छे और ब्लैक और शाइनी हो जाएंगे। ये देखिए हमने इसे इस तरह से पाउडर बना लेना है और इसे स्पून से ही जिस तरह से आप प्रेस करोगे तो ये बहुत ही अच्छे से पाउडर बन जाएगा।
ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से आपको इसे स्पून से ही आपको मिक्स करना है। तो ये ब्लैक फॉर्म में टर्न हो चुका है। अब हम इसमें क्या ऐड करेंगे वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। आंवला का पाउडर, जो कि देखिए फ्रेंड्स मैंने इसे घर पे ही बना के रखा हुआ है। आंवला और बे लीफ, that means हमारा तेज पत्ता, इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसे हमें सिर्फ और सिर्फ नारियल के तेल में बनाना है। गैस के फ्लेम को हमने यहाँ पे बंद कर दिया है। अब हमें इसमें कोई ज़रूरत नहीं है कि फ्लेम को ऑन रखें। गैस के फ्लेम को आप बंद कर दीजिए और इस तरह से आप इसे हल्के से चलाते रहिए। ये देखिए, इस तरह से आपको चला लेना है। अब हम इसमें एक और इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं जिससे कि मेलानिन प्रोडक्शन और दोगुनी हो जाती है। जब तेज पत्ता, आंवला और आप यहाँ पे कलौंजी के पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, ये है कलौंजी, जो कि मैंने इसे बारीक पीस के रख लिया है। तो आपको इतना 1 टेबलस्पून के अकॉर्डिंग कलौंजी का पाउडर लेना है, कर देना है अच्छे से इन सारी चीज़ों को। अब हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं नारियल का तेल। हाँ दोस्तों, नारियल का तेल में ही इसे आपको बनाना है। गैस के फ्लेम को आपको बंद रखना है। कम से कम 2 से 3-4 चम्मच जितना भी आप नारियल का तेल डालें उतना आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये कितना अच्छा आपको कलर जो दिख रहा है ना। मैं कैमरे को आपको यहाँ पे सेट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह से आपका ये जो ब्लैक हेयर सीरम बोल लीजिए, हेयर ऑयल बोल लीजिए, जो भी नाम देना है आपको दे सकते हैं। ये बनके हमारा रेडी हो गया है। अब आप इसे लगाएंगे कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये आपके बालों को तेजी से काला करेगी, मेलानिन प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का सबसे ज़्यादा काम करती है। जब आप इसमें तेज पत्ता, आपने इसमें कलौंजी और आंवला, इन तीनों चीज़ों का मिक्सचर आपने रेडी कर लिया, that means आपके जो बाल हेयर ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और आपके ब्लड सर्कुलेशन है, स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन अच्छा कर देगा। जो आपके बालों में जितनी भी बैक्टीरिया होती है, जैसे कि ईचिंग की प्रॉब्लम होती है, इन सारी चीज़ों को ये दूर करेगा। इसे अच्छी तरह से बना के आप एक कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं और आप अपने बालों पे, स्कैल्प में इसका मसाज करिए, बहुत ही अच्छी तरह से ये काम करेगा। देखिए दोस्तों, इस तरह से ये आपका बन के रेडी हो चुका है ऑयल। और इसे जब भी आप मॉर्निंग में नहाने जाते तो आधे घंटे पहले इस हेयर ऑयल को बना के प्रिपेयर करके अपने बालों पे लगाइए और इसके बाद आप अपने बालों को धो लीजिए। इससे आपके बाल जो है ना वो हफ्ते में 3 दिन इसे ज़रूर लगाइए, इम्प्लीमेंट करिए। इससे आपके बाल तेजी से काले होना शुरू होंगे और जो बाल सफ़ेद हो चुके हैं उसे भी ये रिवर्स करेगा। जब नए बाल आएंगे वो भी आपके काले ही आएंगे। इस रेमेडी को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। मे बी आप लोगों को किसी ने बताया नहीं होगा, बट ये बहुत पुराना नुस्खा है जो कि मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ कि मेरे नाना जी जो आयुर्वेदिक के डॉक्टर हैं, उन्होंने ये सारी चीज़ें बहुत से लोगों पे आजमाई है और बहुत अच्छा रिजल्ट भी मिला है। तो इसी तरह से जो घरेलू नुस्खे होते हैं, बड़े बुजुर्ग जो कहते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। तो इस तरह से आपको बनाना है और अपने बालों पे अप्लाई करना है। तो मैं बता देती हूँ इसे किस तरह लगाना है, लाइव भी करके दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं एक दिया लिया है और इस दिए में मैं इस ऑयल को जो मैंने बनाया है इसे मैं ले रही हूँ। ये देखिए, हर एक चीज़ जो है ये ऑयल में इन्फ्यूज्ड हो चुकी है अच्छी तरह से। अब इसे लगाते हैं। तो जहाँ जहाँ भी आपके बाल सफ़ेद दिखना शुरू हो जाते हैं तो वहाँ वहाँ पे आपको इसे इस तरह से अप्लाई करना है। ये देखिए, आप अपने पूरे बालों पे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके जो बाल हैं ना वो रिवर्स होंगे और काले बाल आना शुरू होंगे, बालों में ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। ये देखिए, बालों में एक बहुत अच्छी सी शाइन भी आ जाएगी। ये नेचुरल जो तरीका है, इससे आपके बालों को बहुत ही अच्छा सा रिस्पॉन्स मिलेगा। आपके बाल और स्कैल्प हेल्दी होने की वजह से और आपके मेलानिन जो प्रोडक्शन होगी उसे इंक्रीज़ करेगा। इससे आपके बाल काफ़ी मजबूत भी होंगे। इस तरह से आपको देखिए यहाँ पे जो हम यूज़ कर रहे हैं इस तरह से लगाना। आज की वीडियो रेमेडी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके फ्रेंड्स।